नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका MS चादोन YouTube चैनल पर दोस्तों सबसे पहले आपको ये बता दू कि ये वीडियो only educational purpose के लिए बनाई गई है इस वीडियो का आप गलत यूज ना करें यदि आप इस वीडियो का गलत यूज करते हैं इस ट्रिक का गलत यूज करते हैं तो उसकी जिम्मेदारी आपकी होगी हमारे YouTube चैनल की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी दोस्तो आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ WhatsApp की जिससे आप किसी के भी बिना नंबर सेब किये मेसेज बेज सकते हो किसी को भी उसके नंबर अपनी context लिष्ट में बिना सेब किये उसको WhatsApp पर मेसेज सेंड कर सकते हो इसके लिए आपको क्या करना होता है दोस्तो आपको सबस्क्रिप्शन में एक लिंक रखें जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपको कुछ इस ट्राइप का इंटरफेस दिखाई देगा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा अब दोस्तो उपर आपको क्या करना है आप देखेंगे यहाँ पर उपर आपको link पर क्लिक करना है जैसे यह link पर click करेंगे तो दोस्तों आपको कुछ इस तरीके का interface दिखाई देगा ऐसा जब आप link पर click करेंगे तो इस तरीके का interface दिखाई देगा अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे उपर link पर is equal to का आपको sign दिख रहा है उसके बाद मैं आपको यहाँ पर लिखना है प्लस यहाँ पर आपको प्लस उसके बाद मैं 9 1 और उसके बाद मैं आपको यहाँ पर मॉबाइल नमबर डाल देने हैं तो मैं यहाँ पर मॉबाइल नमबर डाल देता हूँ इसके बाद में आपको search कर लेना है जैसे ही आप search करेंगे तो आप देखेंगे आपको कुछ इस तरीके का interface दिखाई देगा अब यहाँ पर आपको message का option दिखाई देगा तो आपको इस पर click करना है click करने के बाद में दोस्तो आप यहाँ पर देखेंगे direct आप उसको बिना number save किये message send कर सकते हैं जैसे कि कुछ भी hi hello आप send कर सकते हैं तो मैंने यह आप send कर दिया है तो दुस्तो बिना number save किये आप WhatsApp पर किसी को भी message कर सकते हैं यह एक जुगाड है जो मैंने आपको बता दिया I hope आपको पसंद आया होगा धन्यवाद